देश के कई राज्यों में हस्पितालों में आगजनी की गटनाएं सामने आ रही हैं इन हाथसों में कई लोगों को आगजनी की इन गटनाओं को सबक लेते हुए केंदर सरकार ने हस्पितालों में तमाम जरूरी कदम उठाने के निर्देश दिये हैं करनाल की बात करे तो हस्पताल में फायर सेप्टी की स्तीती पर्खी तो वहाँ पर आग से निपटने के यंतर सही पाएगे जीला नागरिक हस्पताल की बात करे तो सभी आग बुजाने वाले सिलेंडर देखे गए तो वहाँ पर 2021 की एक्सपारी डेट है अक्सर कहीं बार देखा गया है कि गैस लेंडर एक्सपारी डेट के मिलते हैं लेकिन करनाल के जिला नागरिक हस्पताल में बहतर इंतजाम पाए गए इतना यह नहीं हर क्रांग जारी को फाइर सेप्टी के लिए प्रिशिक्षन दिया गया है हमारा जो सेविल हॉस्पिटल है हमने फाइर डिपाटमेंट के साथ मिलके इसमें उनका पूरा एक्जैमनेशन करवा रख है उनका और फायर डिपार्टमेंट से ही हमने एन्मों सी लिया हुआ है इसका पतलब यह है कि हमारे पास फायर चे निवटने के लिए पूरे एक्विपमेंट है हमारे पास हमने जो फायर मैं की पोस्त है जो लगाया हुआ है जो हर रोज हर जंगे जाके चेट करता है कि जो हमारे equipment है वो ठीक काम कर रहे हैं या नहीं कर दिए जंगे जो fire department के साफ से consult करके हमें हर जंगे जो fire extinguisher होती है वो हर जंगे लगे हुए और हर जंगे उनके हर रोज उनकी चेकिंग होती है कि जो टाइम से है वो खाली तो नहीं तो हमारे पास लगजब पीस fire extinguisher है जो हर जंगे लगे हुए है और उनकी हमेशा चेकिंग लगी हुई रही है इसके लिए हमारे पास जो पंप सिस्टम है वो है ताकि अगर आग लग भी जाए तो फायर एक्स्टूनिशन ना हो तो पानी से जो पानी से उसको बजाए जासे देपार्टमेंट के जो भी इंस्ट्रक्शन हैं फायर डेपार् इस बात का बिल्कुल खास त्याम रखते हैं कि हमारा कोई भी ऐसा सिलेंडर ना हो जो खाली मिले हमने एक बंदे की जूटी लगी हुई है जो सिर्फ इसी काम के लिए है कि जो सारे सिलेंडर हैं साथ के साथ ही भरवा दिया जाती है कि प्रियानगमरा से इसके इसाब से अगर की वियिक वििदिग में में मैंःे-कर है या उनको लगवाना है वहांकर वो नहीं पाई जाती हो उसी के रूल्स के एकोरिंगने कारोजने levant सब दो लोगी आई जाए तो इसके बारे में हमारे सभी साफ आपो और जाप में आप्सक्ति कर दो गया है कि अपर पर दो कर दो कि लिए अधिके लिए आग के दुड़ाने इसाथ को यह सब आधि में नहीं पुर थाद में पर दो तकि आप हो गया है ऐसाल बतना ड्सकता है ठीड़ी है ऐसा को घरी ुब्सक्राइब